सबी दश्कों को मेरा नमश्कार सबसे पहले तो तह दिल से आप सबी लोगों का धन्यवाद चानल को इतना जादा प्यार देने के लिए प्यार के रिटर्ण में लेके आया हूँ आप सभी लोगों के लिए एक नया वीडियो और आज की वीडियो में ये सभी होंगे हमारे साथ ही जिनको इस्तमाल करके हम मसर ट्रेन करेंगे 4 arms आज की वीडियो में हम 6 exercises करेंगे जिनको हमने 3 group में divide किया है हर एक group में हम 2 exercise को super set में perform करेंगे और जब भी आप next 4 arms करने वाले हो इस workout schedule को try करना मुझे comment box में लिखना कि आपको कैसा लगा मैं आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छा लगेगा ये मेरे 22 साल का experience है जो मैं आज की वीडियो में share करने वाला हूँ आएए अपना वीडियो शुरू करते हैं first group की दो exercises में से पहली exercise है behind the back rest curl करने के लिए आपको एक बार की जरूरत पड़ेगी जिसको हम पीछे hold करेंगे इस तरीके से चिक है अब यहां से आप अपनी wrist को curl करोगे maximum hold for a second and then release करोगे but release करते हुए आपको धियान करना है कि आप बार को fingers पे इस तरीके से आने दे सकते हो इससे आपके four arms को extra stretch मिलेगा यहां से rotate अच्छी grip लें and then curl it again और slow करें so that आप हर एक repetition को feel कर पाएं and आपको number of repetition जो करने है वो होगे minimum 20 to 25 lift squeeze और जैसे ही आपके 25 repetition complete हो जाएंगे तुरंट आप बार को रख देंगे और बिना break लिए अगली exercise हम करेंगे towel wrist rotation और इस exercise के लिए आपको दो towels की जरुद पड़ेगी जिसमें आप बार को इस तरीके से रख लेंगे and just lift it up पहले hold करें और control बना ले और उसके बाद आप दोनों wrists को इस तरीके से rotate करेंगे and slowly rotate करना है आपको इससे आपके four arms में बहुत अच्छा pump आएगा और minimum आपको 45 second के लिए hold करना है और अगर आप जादा भी कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है till failure और जैसे ही यह हो जाएगा आपका बार रखो यह आपका एक set हो गया तो यानि दो exercise super set में करी हमने और आपको total number of sets जो करने है वो होंगे तीन अगली exercise पे जाने से पहले जिस तरीके से मैं हमेशा बोलता हूँ की फिजीक के साथ साथ skin का ध्यान रखना भी ज़रूरी है जिसके लिए आप ज़रूर ट्राइ कीजिए उस तरह की total D10 kit जिसमें आपको मिलेगा D10 scrub and D10 cream ये एक complete solution है आपकी tanning को reverse करने का skin की uneven tone को even करने के साथ साथ brighten करने का ये kit आपके dark spots, pimple and black heads को remove करने में भी help करेगी दोनों ही product में कोई harmful chemical नहीं है और high quality ingredients इस्तमाल किये गए हैं scrub में अक्रोट और हलीम के बीज हैं जो skin को exfoliate करेगी और cream में मुलठी एंड जैपनीज यूजू है जो skin को repair करेगी scrub से face पर massage करें 3-4 minutes एंड उसके बाद wash कर ले for best result आप 3 दिन में एक बार scrub use कर सकते हैं उसके बाद आप कोई जितनी cream face और neck पर अच्छे से apply करें for best result आप इसको रात को सोने से पहले हर दिन इस्तमाल कर सकते हैं description box में आपको link दिया गया है click करके product चेक करें second group की पहली exercise हम कर रहे है reverse curl जिसके लिए आपको सबसे main बात ध्यान रखनी है कि जो आपके दोनों हाथों के बीच के grip होगी वो shoulder से slightly अंदर होगी go tight chest lift बिना elbow को move किये आपको bar को maximum lift करना है till shoulder level ये अराम से release करो और आपको lift करते हुए move नहीं करना maximum four arms को use करते हुए bar को पूरा उपर lift करना है full range of motion जब भी आप bar lift करते हुए आपको breathe out करना है जैसे ही आपके 12 repetition हो जाएंगे bar रखेंगे और हम exercise करेंगे wrist roller बहुत ही interesting exercise है और ये आप online order कर सकते हो अपने हातों को सीधा रखेंगे and roll करेंगे upward roll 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 normal breathing रखें और weight आप अपने according डालें बहुत जादा weight डालने की कोशिश ना करें और जब plate पूरा उपर आ जाए तो छोड़े ना इसको भी आपको जिस तरीके से roll कर रहे थे हैं उसी तरीके से slow pace में खोलना है pump होगे forearm अब ये आप पे निर्भर करता है कि आप इसको कितनी बार roll कर सकते हैं और कितनी बार release मैं एक ही बार करके दिखा रहा हूँ बट आप करना tail failure ये हो गया हमारा एक set और आपको number of sets करने हैं तीन तीसरे group में पहली exercise हम कर रहे हैं reverse wrist curl dumbbell से करेंगे करने के लिए आपको एक bench की जरूत पड़ेगी जिस पर आप हाथ को इस तरीके से place करोगे dumbbell को hang रखेंगे wrist पे और यहां से आप curl करेंगे wrist को reverse forearm को squeeze करेंगे and dumbbell को अराम से छोड़ देंगे but dumbbell को यहां पे आपको finger पे नहीं छोड़ना light weight का इस्तमाल करें so that आप muscle को पूरा target कर पाएं high repetition range करेंगे number of repetition हमारे होंगे 20 to 25 जब भी आप dumbbell lift कर रहे हो breathe out करो target करो आप अपने muscle को कितना ज़ादा hit कर सकते हो जैसे ही आपके 25 repetition हो जाएंगे dumbbell रखेंगे और उसी हाथ से आपको करना है forearm squeeze जिसके लिए मैं इस तरीके का lock इस्तमाल कर रहा हूँ आप squeeze ball भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर lock नहीं है hold करेंगे ऐसे और press करेंगे पूरा और आपको करना है maximum यानि till failure करते रहें इससे आपका forearm बहुत अच्छा pump हो जाएगा और जैसे ही आपका failure हो जाए हम दूसरे हाथ से भी same activity करेंगे वो हमारा होगा 1 set और आपको number of sets करने है 2 ये था हमारा आज का वीडियो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा कोई भी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज like बटन जरूर प्रेस करें और मुझे comment box में लिखे कि किन further topics पे आप चाहते हो मैं आपके लिए अच्छा अच्छा content बनाता रहूँगा आपके समाक्षाता रहूँगा तिल देन गुडबाई नमस्ते कि अजिए बनाता रहूँगा